असलाम अलेकुम, PSL Talk के साथ, मैं हूँ दान शनीस, आप हमें Jio Super के Facebook page पर लाइव देख रहे हैं, PSL Talk का मकसद, आपके सवाल आपको entertain करना है, आपसे interact करना है, आपके जो भी problems हैं, जो भी issues हैं, जो भी comments हैं, वो आप हम से share कर सकते हैं, we'll make it part of this show, और साथ-साथ हमारे poll questions भी आपको JioSuper.TV पर मिलेंगे, ना से poll questions, बलकि उसके साथ-साथ बहुत सारे articles, updates आपको JioSuper.TV पर मिल सकते हैं, all you have to do is log on to the website, और वहाँ पर आपको तमाम से details मिल जाएगी, हमारे reporters all over Pakistan, reports फाइल कर रहे होते हैं, और आपको तमाम से अपडेश वहाँ से मिल सकती हैं, पाकसन Super League आज दूसरा दिन है, दूसरा और तीसरा मैच आज खेला जाएगा, दो अलग-अलग वेन्यूस पर, पहले कराची में पहला मैच खेला जाएगा, पाकसनीवक के मताबक तीन बचे, इस गोईन तो बीन होस कराची किंग्स versus पिशावर जलमी, पाकसनीवक मताबक तीन बचे ये मैच होगा, दोनों ही तगरी टीमें हैं, अगर हम head-to-head मुकाबलों की बात करें, तो पिशावर जलमी और कराची की दिम्यान डस मैच खेले गए हैं, दस मेंच चे आट पिशावर जलमी ने जीते हैं, जबके दो मैच जीतने में कामियाब हुई है, दूसरा मैच अलग मैच की बात करें, ओपनिंग सेर्मनी के काफी मिक्स रिव्यूस थे, कुछ लोग को पसंद आई, कुछ लोग को बल्कुल पसंद नहीं आई, कुछ लोग एक ही पॉइंट को लेके बैठे में और उस पर अपने तासुरात का इज़ार करें, बट ओवराल कराची के नाशी स्टेडियम बहुत जादा खुपसूरत लग रहा था, पर जितनी भी कसर थी नहीं ओपनिंग सेर्मनी की, वह सारी पूरी हो गई, जब पहला मैच शिरू हुआ, इसलामबाद इनाइटर और कुछ ग्लाइटर ने ये मैच से तीन विक्टों से अपने नाम किया, रिजल्ट कर देखने हैं तो आप सोच रहोंगे, क्वेट ग्लाइटर ने तीन विक्टों सेज मैच जीत लिया, बट वेरी क्लोस मैच, लिटल टू क्लोस फोर कोईटर ग्लाइटर लाइकिंग, आप लोग के सवालाद हम तेक पहुचना शुरू होंगे, जैसे ही उनके जवाब हम दे हाउस बन चुके हैं और बहुत ज़्यादा कॉंफिदेंस बाबर आजम में नजर आ रहा है, माद वसीम कैप्टन है, आलिक्स हिल्स, कैमरों डिल पोर्ट, ऐसे प्लेयर्स कराची किंग्स के टीम का हिस्सा हैं, सासाची, कल की ओपनिंग सर्मनी के बाद काफी सारे लग हुआ है, क्योंकि 50.41% लोग ने कहा कि सप्राइब कली मैच जीतेंगे, जबके 49.59% लोग ने कहा कि ये मैच शादा आफ खान जीतेंगे, इट वस दाट ख्लोज मैच, तो आप लोग बिल्कुल स्पोर्ट-उन थे, आज का पोल क्वेशिन भी आपके लिए रिपीट क सकते हैं और पोल कुएसिन का हिस्सा बन सकते हैं, खीब इं माइड कि बहुत असान है, आपने जीतेंगे, वापर को फोल कुएसिन आपको नजर आजाएगा और आप उन सवालाइद के जवाब दे सकते हैं, आप अपडेट का अपडेट भी हासिल कर सकते हैं, So we'll get on towards your questions आप लोगों के बहुत सरे सवाला हमारे पास आना शिरू हो गए हैं बहुत सरे लोग आज इस बात में इंटरिस्टेड हैं कि दोनों टीमों का स्कॉर्ट कौन होगा साकिप पंदरानी कह रहे हैं It's exciting to see शरजील खान, hope for the best to KK याद है केके की इस बार टीम काफी तगली नज़र आ रही है बड़े जबदस प्रोटेंशल वाले प्लेयर्स केके की तीम में मौझूद है उमर खान आज खेलते हैं या नई खेलते हैं That's going to be a question क्योंकि फिछले साथ उमर खान ने जबदस शांडा काकरती की दखाई थी इसके लावा हामिद खान कह रहे हैं किस टाइम है बाईयों तीन बजे पाक सनी बग के मताबिक आज काला मैच कहला जो आएगा कराची के नाचित सेलियम में It's between कराची किंग्स and पिशावर जलमी उसके लावा हमें मुहमद नासिर कह रहे हैं हेलो क्या हाल है नासिर भाई मैं बिल्कुल ठीक था को कोई सवाल वाल करने है कोई कॉमेंट्स का देते हैं हमें कल की ओपनिंग सेलियमनी कैसी लगए आपको कल का मैच कैसा लगा अपने तासुरात आज हमारे साथ आप शेयर कर सकते हैं डारन सैमी पिशावर के कैप्टन है ये पूछने है अरसलान मुगल तो इस डारन सैमी वर्सेज इमाद वसीम और ये सवाल भी उठाया जा रहा है कि इन दोनों के दम्यान जो एक्सपिरियंस का एक गैप नजर आ रहा है क्या वो डिफरिंस क्रियेट करेगा क्योंकि हम सब जानते हैं डारन सैमी अपने पैशन अपनी इंटेंसिटी के बाएस से कितना उफ प्रोवाइब करते हैं पिशावर जलमी की टीम को अन दी अधर हांड इमाद वसीम एक नए कप्तान है एक इनक्सपीरिंस कप्तान है यह ने क्पतानि करते वे लेकिन अफ इसके लावा फिच्छे साल भी पी एसल में उनको कप्तानी करते वे किस तरह चलाते हैं? याद रहे, बहुत सारे लोगों ने कल सवाल किये कि ये प्लेयर टीम का हिस्सा क्यों है, ये प्लेयर ड्राफ्ट क्यों नहीं हुआ तो जी ये लीग क्रिकेट है, फ्रैंचाइस क्रिकेट में कुछ ऐसा ही होता है के फ्रैंचाइस अपने दिमाग के हसाफ से, अपने कॉम्बिनेशन के हसाफ से टीमें बनाती हैं और फिर हमें रूल्स याद रखने हैं पाकिसान सुपर लीग के, लाजमी है हर टीम के लिए, हर फ्रैंचाइस के लिए एक इमरजिंग प्लेयर खिलाना, कल आजम खान को ऐस अपने के लिए खिलाया गया था, ख्रैंचाइस टीम ने, और खास तरफ यह फैसला इसलिए की एक है, क्योंकि अमर अकमल अब ख्रैंचाइस के लिए दस्याब नहीं है, तो अमर अकमल की वैसे जो खला पैदा हुआ उसको पूर करने के लिए आजम खान को इंड़क किया गया, और अग्रेसिव बाटिंग का मुझारा करते वे नजराये कल, आजम खान 33 गेम दो पर उनसे टन उनने बनाए, उनकी बाटिंग आपको कैसी लगी, हमायों ककड कहरे हैं कराची किंग, मुर्टजा खान कहरे हैं जलमी, यानि कि आप सब हमें बता रहे हैं कि आज टीम कौन सी जीतेगी, यहां तो हमें बताएं, ठीक है, कोई मसला नहीं है, लेकिन साथ-साथ, पोल क्वेशिन का भी जवाब दे, आपने जियो सुपर.TV विजिट करनी है वेब साइट, और वहां पर आपको पोल क्वेश अपने सवाल हम तक पहुचाना शुरू करें, फखर आलम कह रहे हैं, पिशावर जलमी, हमाद, इमरान कह रहे हैं, आपको क्या लगता है, भाई वा, मुझसे सवाल कर रहे हैं, बोटा, दोनों ही टीम है बहुत तगड़ी हैं, हमाद इमरान, आई परिसनली बिलीव कराची Kings का आज काफी स्रॉंग चांस लग रहा है मुझे यह माद जीतने का, because Dean Jones भी अब कराची Kings में आ गए हैं, हम जानते हैं कि Dean Jones कितने अग्रेसिव हैं, as a coach, और टीमों को खिलाना, कीमों को लडाना जानते हैं, Islamabad United की जीत में बड़ा कलीदी करदार था Dean Jones का, अब कराची Kings के एक दिफरेंट टीम के तौर कर नजर आएगी, एक बहुतर कॉंबनेशन आपको कराची Kings की तीम में नजर आएगा, अब आप बड़ाची किस तरह परफॉर्म करते हैं, खुद भी परफॉर्म कर रहे हैं, इंगलिज टीम में जगा बनाने के लिए, तो देखना होगा के प आपके जावेद भी अच्छा परफॉर्म करें, साथ-साथ आजम खान भी चके चौके लगाएं, तो बड़ा मसला हो जाता है जब आप यंग्स्टर्स को सपोर्ट कर रहे होते हैं, यह वांट एव्यों तो बड़ा होते हैं, आप लोग पाक्सन सुपर लीग के आगास से अब तक वो एक्साइटमेंट बरकरार रखे हुए हैं, पूरा अभी पाक्सन सुपर लीग बाकी है, भट वसीम कह रहे हैं, इस टाइम फॉर कराची किंग्स, बिल्कुल कभी इमकान है इसका भट वसीम क्योंकि कराची किंग्स का तगड़ा स्कॉर्ड है, अच्छे बॉल नगरे घिएगर आजएगे, पीपोल आर लुकिं तवर्ड हैं, अगर हम कराची के स्कॉर्ड की बात करें, तो आपको दिखाते हैं, थोड़ी देर में आपको दिखाते हैं कराची के पास औप्शन्स क्या वेलिबल हैं, चाट्विक वाल्टन भी कराची के पास मौझू ऑ कराची के पास कैमरों डेल पोर्ड भी मौजूद है भी आल नो बाबर आजम कराची किंग्स का हिस्सा हैं कप्तान नहीं है तो बिल्कुल प्रेशर महसूस नहीं कर रहे होंगे और होफिली इस बार बाबर आजम यंग्स्टर्स की एक्स्पिक्टेशन पर पूरा उतरेंगे हिर इस दिसकॉर लेन जुएंड मैं इमाद वसीम आपको नज़र आ रहे हैं साथ साथ बाबर आजम और इतगार एहमद भी कराची किंग्स की टीम का हिस्सा है और रिजवान भी आपको इस टीम में नज़र आएंगे उसाम अमीर भी आपको इस टीम में नज़र आएंगे ओवेज जिया कराची किंग्स के लिए बांटन को भूलना नहीं चाहिए बहुत इंप्रेसिव यंग्स्टर है बांटन और इस बार कराची किंग्स के लिए एक अच्छा रोल प्ले कर सकते हैं जिस तरह हमने कल क्वेटा ग्लाडियेटर्स के लिए देखा ठीक है अबना अरसलान मुगल ने जो हमसे पूछा था आपके स्टीम को स्पोर्ट कर रहे हैं और इसके बारे में मैंने बता दिया एक जी हम देखना होगा इस गोई इंट्रिस्टिंग कॉसी निभी जीती है हसन अली PSL की पाइंट रहे हैं असलाभाद इनाइट की लेस नॉट फगेट पहले सीजन में हसन अली ने जिस तरह जेनरेटर चलाया था अपनी परफॉर्मेंस दिखाए थी उसके बाद उनका पाकसान टीम में भी नाम आया आप लोग की सवाल हम तक पहुंच है है आप लोग की कॉमेंस भी हम तक पहुंच रहे है हम तमाम चीज़ेंग कर रहे हैं लास्त नाइट आके फैंड मूसा बोल बेरी वेल यार बलकुछ सही कह रहे हैं अब कल जिस तरह आके जावेद ने इंप्रेस किया है और जिस तरह फसाया है ना कुईटर ग्लाडियेटर्स के बास्मन को अब अपसुल्ली अमेजिंग शादाप खान एक नया कप्तान असाइन किया है इसलाबाद जिनाइटिड ने और इनका स्कॉर्ड अभी हम आपको दिखा रहे हैं जो कल आपको खेलता में नजर आया है वो प्लेइंग 11 का हिस्सा थे सो आगी चलके हम आपको दीगर स्कॉर्ट पी दिखाएंगे पिशावर जलमी के पास क्या क्या आप्शन्स इस पर भी हम बात करेंगे प्लेज निसार आमद लगारी के रहे हैं कराची गीतेगा अकमल राजपूद के रहे हैं कराची जीतेगा जाहिद गल के रहे हैं जलमी और आगे तीन हम टर्ड टॉपियां भी लगाएँ हैं इक्सक्यूसमी पड़ा यानि किुछ वो कह रहे हैं कि जलमी सिर्फ आज का जो के लोहूर के कजाफी सेडिय में खेला जाने वाला है, कल आपने नोट किया हुगा, अली तरीन अकेले खड़े वे थे, उनके साथ शान मसूद मौझूद नहीं थे, वो इसी वज़ा से था, क्योंकि मुल्तान सुल्तान और लोहूर कलंदर्स की जो टीमें थी, वो लोहू को ज corona नने Mולtान सुल्तान को चला है, जिस तरह यंंग टेलिंट को इंड दक या है, जिस तरह रोहिल नजीर को टीम को बहुत किया, सासले अली शपीक को भी उठाए It's going to be interesting कि वो अपनी टीम में किसको खिलाते हैं याद रहे एक emerging pick जरूरी है तो रोहिल नजीर can be it for मुलतान सुल्तान याद रहे अमर सिद्धीक पिछली दफ़ा उनके wicket keeper opener थे इस बार रोहिल नजीर हो सकते हैं So interesting होगा कि रोहिल नजीर इस PSL में कैसे परफॉर्म करते हैं सिदाम अली कह रहे हैं हाई ब्रो कैसे हैं आप करीसे हैं हेलो हाई तो अपने जिगाट ठीक है आपके ताफिरात भी हमसे कहा जाएं कुछ सवाल भी आजाएं तो अच्छा हो जाएगा सदाकत खान काकर कह रहे हैं आइंटी करॉप्शन यूनिट ने और उन पर पामदी लगा दी गई है जब तक उनके ओपर चार्जस क्लियर नहीं हो जाते तो सवाल ये पैदा होता है कि हम किस किसम के एक्जामपल सेट करते हैं अपने प्लेयर्स के लिए अगर कोई करॉप्शन में मुलविस होता है तो उसको कितनी सजा मिलती है क्या सजा पूरी करने के बाद उसके तमाम जो जो उसकी कारवाईयां है वो माफ हो जानी चाहिए आज का पोल क्वेशन भी आपके लिए हम बता दें जी जो पहले माजस मुतालिक है अगर आपने इस पोल क्वेशन का जवाब देना है इस वेबसाइट पर ना सिर्फ आपको इस पोल क्वेशन के ग्रैफिक्स नजहराएंगे बर्के साथ साथ लाथा डाद आपको आर्टिकल्स भी नजहराएंगे रिपोर्ट भी नज़र आएंगे जो हमारे रिपोर्टर्स, हमारे आनलेस् पाकिस्तान भर से अप्लोड कर रहे होते हैं throughout the day, मुतादिद आर्टिकल अप्लोड हो रहे होते हैं तमाम तर अप्डेट्स यहां पर मौजूद होती हैं जो कि पाकसिन सुपर लीग से मतालिख कुछ ने को जानना चाहता है टाइम खातम होना हमारे पास जल्दी से कुछ सवाल कर लेते हैं आमिर बर्की कह रहे है आफ़ीदी किस टीम में सेरिएसली आमिर बर्की मुल्तान सुल्टान की टीम में है मेरे भाई इस बार मुलतान सुल्टान ने उनको इंड़क किया है पीपला वेरी हैपी मुलतान में वाइद वे तीन मैचेस कहले जाने वाले हैं ये भी बड़ा पॉजिटिव है मुलतान सुल्टान के लिए कि दूसरा ही साल है उनका पाकसान सुपर लीग में हैं कामरान अक्मल कामरान अक्मल हास ड़न एक्सेप्शनली वेल थूराइव पीएसल चार सीजन में उन्होंने चांदार परफॉर्मिंस दिखाई है सेकंड हाइस कोडर भी है इस नेक नेक विथ शेन वाटसन शेन वाटसन कल जादा बड़ी सो नहीं खेल पाए हैं लेकिन अगर आज कामरान अक्मल बड़ी इनिक्स खेल लेते हैं तो एक बात फिर टॉप स्कोरर बन जाएंगे पीएसल टॉक्स के लिए आज के लिए इतना ही बड़ लेट्स नाट फगेट तुरूआट दे डे जियो सुपर और जियो नियूस पर आपके साथ आज़र रहेंगे आपको अपडेट्स देते रहेंगे एक से दो जियो नियूस पर हम आपके साथ होंगे चार से पांच जियो नियूस पर हम आपके साथ होंगे और तमाम तर अपडेट्स और डीटेल्स आपके साथ शेयर करें होंगे PSL Talks से आज के लिए इतना ही अलाहाफिस